Friends, welcome to Origins e-Shala. और आज के इस वीडियो में मैं आपको 8085 के कुछ इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स दिखाने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम कुछ बेसिक प्रोग्राम्स से चालू करेंगे। तो यहाँ पे हम सबसे पहला जो प्रोग्राम करने वाले हैं that is the program to swap two eight bit numbers. अब ये 8 बिट नंबर्स कहाँ से होंगे ये यूजुअली डिसाइड करता है प्रोग्राम का स्पेसिफिकेशन। तो यहाँ पे अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं, यहाँ पे हमारा जो स्पेसिफिकेशन है उसमें कुछ मेंशन नहीं किया है कि जो स्वैप करने हैं वो 8 बिट नंबर्स मेमोरी में से है या रजिस्टर्स में से है। तो यहाँ पे हम जो स्वैपिंग करने वाले हैं वो रजिस्टर्स के कंटेंट की करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर मुझे कोई रजिस्टर्स में डेटा स्वैप करना है तो उसके लिए मुझे कुछ डेटा तो देना पड़ेगा, यानी रजिस्टर्स में इनिशियली जीरो जीरो कंडीशन होती है तो वहां पे हमें डेटा फीड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो डेटा मैं यूज करूंगी वो रजिस्टर्स बी और सी में पुट करने वाली हूं मैं। तो यहाँ पे जो रजिस्टर बी है और रजिस्टर सी है उसमें क्या-क्या डेटा हम ले सकते हैं। तो रजिस्टर बी में मैं लूंगी 88H और रजिस्टर सी में लूंगी 44H। तो ये मेरा डेटा है जो सबसे पहले मैं मेरे रजिस्टर्स बी और सी में मूव करूंगी या कॉपी करूंगी आप कह सकते हैं। फिर इसके बाद हम लोग इस पे कुछ एग्जीक्यूशन करके डेटा को स्वैप कर देंगे। स्वैपिंग का मतलब होता है कि डेटा इंटरचेंज हो जाना चाहिए, यानी जो रजिस्टर सी है जिसका डेटा 44 है वो बी के डेटा 88 से रिप्लेस हो जाएगा, वाइल जो बी का डेटा है 88 वो 44 से रिप्लेस हो जाएगा। तो इसके लिए हम देखते हैं कि अब हमें करना क्या है। तो प्रोग्राम कुछ इस तरह से होगा। सबसे पहले जो हमारा प्रोग्राम होगा उसमें इंस्ट्रक्शन लिखा है मैंने M V I B eighty eight H। तो ये जो इंस्ट्रक्शन है, this instruction moves data immediately in that particular register. यानी अगर यहाँ पे मैं रजिस्टर मेंशन कर रही हूँ तो आप देख सकते हैं मैंने रजिस्टर बी मेंशन किया है और वहां पे 8 बिट का डेटा है 88H। तो जैसे ही मैं M V I B eighty eight H लिखती हूँ उसके साथ ये डेटा इमीडिएटली रजिस्टर में मूव हो जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं बिफोर एग्जीक्यूशन बी के अंदर जीरो जीरो था और आफ्टर यानी मेरी M V I B eighty eight H execute करने के बाद मेरा जो इंस्ट्रक्शन है उसके वजह से मेरा डेटा रजिस्टर बी में 88 हो जाएगा। उसी तरह से रजिस्टर सी में मैं डेटा मूव करूंगी तो यहाँ पे मेरा डेटा है 44H। तो यहाँ पे जैसे ही देख सकते हैं आप कि पहले जीरो जीरो था सी का डेटा, जैसे ही मैंने एग्जीक्यूशन किया M V I C forty four H का तो सी के अंदर मेरा डेटा हो गया है 44H। तो यहाँ पे तो अब मैंने डेटा मूव कर दिया है दोनों रजिस्टर में, तो अब स्वैपिंग का जो हमारा प्रोसेस है वो चालू करेंगे।
तो सबसे पहले अगर आप स्वैपिंग कर रहे हैं तो आपको एक चीज समझने जरूरी है कि अगर आप डायरेक्ट मूव करने की ट्राई करेंगे डेटा, जैसे मैं बोलूँ कि डायरेक्ट मैं बी का डेटा सी में कॉपी कर दूँ, तो जो सी का डेटा है वो इलोप हो जाएगा, या मैं कहूँ कि वो गायब हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमने उसे कहीं स्टोर नहीं किया है। तो यहाँ पे बिफोर अगर आप बी का डेटा मूव कर रहे हैं सी में, उससे पहले क्या करना है कि सी के डेटा को कहीं स्टोर कर लेना है। तो यहाँ पे जो स्टेप है मैं वही कर रही हूँ, जो सी का डेटा है वो ए में मैं कॉपी कर लूंगी। तो यहाँ पे जो इंस्ट्रक्शन है आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि मूव ए सी लिखा है, पर इसको पढ़ा किस तरह से जाता है कि data of C will be copied in register A. तो इसका एग्जीक्यूशन देख लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इनिशियली जो हमारे रजिस्टर्स हैं, तो हमने बी में 88 और 44 सी में डाल दिया था, पर ए की वैल्यू 0 थी। तो जब मैं ये इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करूंगी तो अगर आप ये जो ग्रीन में मैंने इंडिकेट किया है वहां पे देख सकते हैं कि जो सी रजिस्टर है वहां पे तो डेटा 44 है, उसी के साथ जो ए रजिस्टर था उसका डेटा 44 हो गया, यानी हमने जो सी का डेटा था वो अब ए रजिस्टर यानी एक्यूमुलेटर में भी कॉपी कर लिया है। इसके बाद हमें क्या करना है, अब हमें जो स्वैपिंग प्रोसेस है वो चालू करनी है। तो रजिस्टर बी का डेटा अब मैं सी में मूव कर लूंगी। तो यहाँ पे देख लीजिए आप, यहाँ पे मैंने हाईलाइट किया है, तो बी के अंदर 88 था एग्जीक्यूशन से पहले भी और एग्जीक्यूशन के बाद भी, पर जो सी का डेटा था वो पहले 44 था, अब 88 हो चुका है। तो एक स्वैपिंग प्रोसेस कंप्लीट हो गई है। अब हमें बस जो सी का डेटा दैट इज 44 वो हमें बी में मूव करना है। तो हमने उसको कहाँ स्टोर किया है, एक्यूमुलेटर में। तो अब हम क्या करेंगे, एक्यूमुलेटर का जो डेटा है वो बी में कॉपी कर लेंगे। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे इंस्ट्रक्शन क्या लिखा है मैंने, मूव बी ए, यानी एक्यूमुलेटर का जो डेटा है that will be copied in register B. तो इसका एग्जीक्यूशन इस तरह से होगा। तो आप देख सकते हैं जो आउटपुट आ रहा है वहां पे बी रजिस्टर के अंदर 44 है, ए रजिस्टर के अंदर भी 44 है और सी के अंदर 88 है। तो अगर आप इनिशियली जो दो स्टेजेस थे जहां पे बी 88 और सी 44 था उससे कंपेयर करेंगे तो एट द एंड यानी हमारा जो आउटपुट आया है उस टाइम पे बी के अंदर 44 है और सी के अंदर 88 है। यानी टेक्निकली अब मैं बोल सकती हूँ कि यस मेरा प्रोग्राम कंप्लीट हो चुका है क्योंकि मैंने डेटा को इंटरचेंज कर दिया है यानी स्वैप कर दिया है। तो अब फाइनली अब आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि जब भी आप कोई प्रोग्राम रन करते हैं उसके एंड में एच एल टी लिखना बहुत जरूरी होता है। ये पर्टिकुलर इंस्ट्रक्शन क्या बताता है कि इस पर्टिकुलर प्रोग्राम मेरा खत्म हो चुका है इसका एग्जीक्यूशन। अगर आप नया प्रोग्राम रन करना चाहते हैं तो आपको एच एल टी करके एक प्रोग्राम को कंप्लीट करना जरूरी है। तो यहाँ पे मैं एच एल टी कर लूंगी, तो ये मेरा प्रोग्राम कंप्लीट हो चुका है। तो इसका रिजल्ट चेक कर लेते हैं हम लोग। तो आप देख सकते हैं बिफोर एग्जीक्यूशन जो मेरा स्लाइड है उसके अंदर अगर आप टेबल में नोटिस करेंगे तो बी के अंदर 88 था, रजिस्टर बी के अंदर, वाइल सी के अंदर मेरा 44 डेटा था।
अगर मैं एग्जीक्यूशन कर रही हूँ, जो अभी हमने प्रोग्राम रन किया, वो एग्जीक्यूशन अगर आप ध्यान से देखेंगे तो हमारा डेटा स्वैप हो चुका है। तो रजिस्टर बी के अंदर मेरा डेटा 44 है वाइल रजिस्टर सी के अंदर मेरा डेटा 88 है। तो ये मेरा एग्जीक्यूशन प्रोग्राम का कंप्लीट हो चुका है। अब इसे हम लोग रन करके देखेंगे, क्योंकि ये हमने लिखा है, पर इसमें कोई फॉल्ट है या नहीं है, ये तो आप जब प्रोग्राम को सिमुलेटर में या किट में रन करते हैं तो ही पता चलता है। तो इसे अब हम किट में रन कर लेंगे और अगर आप सिमुलेशन देखेंगे तो उसमें हम दो तरह से रन करने वाले हैं, क्योंकि मैंने यहाँ पे ऐप यूज करने वाली हूँ 8085 अल्टीमेट, तो उसके अंदर असेंबली भी होता है और किट वर्जन भी होता है, तो हम लोग असेंबली वर्जन में इसे रन करते हैं। तो लेट्स सी कि इसका एग्जीक्यूशन कैसा होगा। मैंने आपको अपने स्वैपिंग का प्रोग्राम एक्सप्लेन तो कर दिया है, तो अब इसे हम रन करके देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने जो 8085 अल्टीमेट है उसके अंदर ऑलरेडी वो फाइल सेव कर रखी है, तो मैं ओपन फाइल में जाऊंगी और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक स्वैपिंग करके एक प्रोग्राम है, तो मैं इसे क्लिक कर रही हूँ। अब यहाँ पे जो मैंने आपको एग्जाम्पल एक्सप्लेन किया था एग्जैक्टली वही प्रोग्राम रन किया है। तो अगर आपने वो PPT ली है तो आप उससे डायरेक्ट कॉपी पेस्ट करते हैं प्रोग्राम तो भी रन हो जाएगा। तो यहाँ पे इस प्रोग्राम को रन करने के लिए मैं सबसे पहले लोड कर दूंगी, तो लोड पे मैं क्लिक करूंगी। अब यहाँ पे मैं इस पे 8100 एड्रेस आ चुका है, तो स्टार्ट प्रेस करती हूँ, तो मेरा प्रोग्राम लोड हो चुका है। अब इसका एग्जीक्यूशन देखने के लिए मैं सबसे पहले स्टेप पे क्लिक कर रही हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोग्राम काउंटर के अंदर 8100 एड्रेस आ चुका है। अब जैसे ही मैं नेक्स्ट क्लिक करूंगी तो बी के अंदर 88 आया है, तो रजिस्टर बी में 88 है। उसी तरह अगर फिर से नेक्स्ट क्लिक करूंगी तो सी के अंदर 44 अपीयर हो चुका है। अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप था कि हमें एक डेटा को ए में कॉपी करना था, तो यहाँ पे मैंने सी को ए में कॉपी किया था, तो वहाँ पे उस स्टेप की वजह से ए के अंदर भी 44 आ चुका है। अब इसी तरह से अगर मैं नेक्स्ट क्लिक करूंगी तो बी का जो डेटा था वो सी में कॉपी हुआ है, तो रजिस्टर बी का डेटा 88 था तो सी के अंदर कॉपी हो चुका है। अब अगर मैं नेक्स्ट क्लिक करती हूँ तो आप देख सकते हैं ए का डेटा बी में आ चुका है, दैट इज 44। तो जो हमारा इनिशियल कंडीशन था कि बी के अंदर 88 था और सी के अंदर 44 था, उनको मैंने स्वैप कर दिया है, यानी अब बी के अंदर 44 है और सी के अंदर 88 है। तो ये मेरा प्रोग्राम रन हो चुका है। तो अब मैं नेक्स्ट क्लिक करूंगी तो मेरा प्रोग्राम कंप्लीट हो चुका है। तो this is the end of program. अब इसे मैं टर्मिनेट कर दूंगी, तो कैंसिल कर दूंगी मैं, तो प्रोग्राम कैंसिल हो चुका है। तो this is the run feature of 8085 ultimate और यहाँ पे मैंने स्वैपिंग का प्रोग्राम रन किया है। आई होप आपको प्रोग्राम अच्छे से समझ आ चुका होगा और आप भी प्लीज़ इसे एक बार रन करके ज़रूर देखिएगा, क्योंकि प्रैक्टिकल एग्जीक्यूशन इस बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ दूसरे वीडियो लेक्चर्स में मैं आपको इसी तरह के वेरियस प्रोग्राम्स दिखाऊंगी। Till then stay tuned, bye bye.